नमस्कार हमारे special segment news talk में आज आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं indoor जिसे की smart city के तोर पर अब देखा जाने लगा है और smart city की जब बात होती है तो smart talk होना चाहिए और smart ही step भी आगे बढ़ना चाहिए कैसे indoor जिले के DM और collector समानी शुई पी नहररी सर आगे smart steps बढ़ाने वाले हैं और क्या पूरा plan of action है किस तरह से उन्होंने एक action plan तयार किया है जब केंडर की मुधी सरकार ने अब यहाँ पर एक बहुत बड़ी चुनौती indoor जिला प्रशासन के कंधों पर दे दी है और 11 नंबर पर indoor का नाम शामिल है smart city की पहली सूची में ऐसे में तमाम challenges पर हम बात करेंगे सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है नमश्कार सभी को नमश्कार सर smart talk करने वाले हैं जो कि smart city की definition क्या है बहुत सारे youngsters जाना चाहते हैं क्योंकि जो भी publicity हुई है अब तक smart city को लेकर बहुत सारे संशय है क्या उन्हें लगता है कि बहुत-ज़दा modernized city होगी या हमारा जो cultural heritage है उसको दरश्टिकत रखते हुए development हो देखे smart city का worldwide accepted जो definitions जो भी उभर के आए है उसमें कोई भी city आम आदमी के लिए रहने लाइक हो और उसकी जो आधुनिक आवशक्ताइं है वो इस तरह से उसमें समावेशित हो कि उसको अपना जीवन जीने में बहुत आसान हो जाया smart city की अवधारना में जब हम देखते हैं तो smart city में ना आपको ओवरहेड ऐसे एलेक्रिक तार जूलते हुए दिखेंगे और ना ही बैता हुआ कोई drainage दिखेंगा और पेजल हो सीवर लाइन्स हो आपको जूड़ने से भी कहीं उपर के भाग में नहीं दिखेंगे आपका पूरा जो शहरीक शेत्र है जहां पर रहते हैं या फिर आपके colonies हैं आपको पूरा व्यवस्थित दिखेंगा आपके greenery बैतर दिखाई देगा और उसके साथ ही शहरीक शेत्र का जो धनत्र वाला जो भी क्शेत्र रहेंगे वहाँ पर ज्यादातर लोग अपने वाहनों को छोड़कर पैदल या फिर non-motorable vehicles यानि की साइकलों का उप्योग करेंगे तो इससारा की व्यवस्था जहां पर दिखाई देगा वो smart city कहला है सर यह कहें कि आप लगी हैं इंदॉर के लिए क्लिए लगातार जबसे आपने collector की कुर्से संभाली है ज़ाई तो संभाला है जबसे इंदॉर achievements करता जा रहा है ODF के मामले में इंदॉर जिले को बहुत बड़ा एक recognition मिला है स्टेट गवर्मेंट ने पहला इंदॉर को एक खिताब दिया सोगात दी है किस से यह चैलेंज को आपने देखा और ग्रामीन शेत्र में बहुत सारे चुनौतियां होती है उनके civic sense को लेवल तक ले जाना कितना कथिन कितन पुस्दर पुस्ट और generations together हर साल हर दिन लोटा लेकर जो ग्राओं के बाहर या खेट कलीहान के किनारे जो लोटा लेकर शौच करने जाता है उस व्यक्ति को अगर हम कहें कि आप इसको बंद करो और आप सोचा लग उप्रो करने लगो व्यक्ति बहुत ही अजीब तरीके से अपने को देखता है कि यह क्या हमसे मांग कर रहे हैं उसी चीज को समझाना और उसके व्यवहार में परिवर्तन लाना बहुत बड़ा कटिन काम है लेकिन मैं हमेशा इस बात में विश्वास रखता हूं कि शासन प्रिशासन को अपने लोगों के साथ समवाद बना की चलना उनको समझाना चाहिए उनके लिए जो शासम प्रिशासम जिस सरा का काम कर रहा है जो चीजे परिवर्तन क्यों आना चाहिए यह बताने के लिए जो प्रयास होने चाहिए वो जो वन-to-one talk या community-based talk इन चीजों का कमिया रहती है इसलिए लोग व्यवहर परिवर्तन नहीं करना चाहिए तो इस पर्टिक्लर ओपन डेफिकेशन फ्री ग्रामें जिला बनाने में भी हम लोग ने यह स्टाटेजी अपनाएं समझाने का फोकस जो है पोरा समझाने पर जादा रहा है रादर दन टॉयलेट कंस्ट्रॉक्शन पर तो इसलिए हम लोग सक्सेस्फिल वो पाए जैसे ही स्मार्ट सिटी ये शब्द आता है तो क्वालिटी ओफ लाइफ एक ऐसा एसपेक्ट है जो भी बहुत जरूरी है आपको लगता है इंद औरियन्स उस क्वालिटी ओफ लाइफ को अडॉप करने के लिए तयार है इंद और की पॉब्लिक को भी कैसे आपने हर बार क आप नगीजियमेंट फ़हर है कि पॉब्लिक इंगेजमेंट बहुत अशियाल होता है किसी भी इनिशेटिव के लिए तो स्मार्ट सिटी में आगे कैसे पब्लिक इंगेजमेंट यांभाले के ओलरेडी स्मार्ट सिटी का जो प्रोजेक्ट प्रोपोसल तयार हुआ हुआत से इंडिविजवल असोसियेशन और ग्रूप्स के माध्यम से उनके साथ इंट्रेक्शन काफी हो चुका है तो उसमें जैसे मैं बता रहा था कि लगबग 72,000 लोगों ने अपने सजेशन दिये लगबग 2,000,000 सजेशन हम लोगों ने इकत्रित किया है इस चार मैने के इस पू को हम बहुत ही सकारतना ग्रूप से उपयोग करने का प्रयास करेंगे सर्क्ली इंडॉर ग्रीन इंडॉर ये स्मार्ट सची का के महत्वण एस्पेक्ट होगा क्योंकि आप बहुत जादा जो है इंवर्मेंट फ्रेंडली सोच रखते हैं बाइसाइक्लिंग को आपने सेवर करने की कई बार बात भी कही है और मुझे उमीद है कि आने वाले दिनों हम देखेंगे कि आपके नित्रतन अधिकारी भी जो है हस्ते में एक दिन साइकल का उब्योग करते ने ज़राएंगे परियावरन को बनाये रखना जी और इस हमारा जो भी परियावरन है इस हमारे लिए टॉप्मोस प्रियारिटी रहेगा तैकानमजीत शुदी करन से संबनित हो पूरे शहर में प्लांटिशन की विवस्ता हो हमारे ऐसे बीहड पड़े हुए पहाडियों को उनको पुनर जीवित करना हो तो यह तमाम चीज़े अल्रडी प्रियारिटी में हैं परन हमारे पास और परियोजना हैं अमृत प्रोजेक्ट हैं बिक हाउसिंग फर आल स्कीम हैं और स्मार्ट सिटी में कुछ गटकों का हम लोग उप्योग करेंगे तो मैं यह कहूंगा कि कॉम्बिनेशन ओफ हमारे पास एक शेल्फ ऑफ प्रोजेक्ट्स यह तो मैं यह कहूंग हो मौडनाइजेशन हो ट्रेडिशनल इंद और का तो वहां पर वो तमाम बेसिक सुविधाय भी हो और फैस्ट अपर सोलर एनर्जी डिपेंडेंट लाइफ भी बहुत जरूरी है जैसे कि आने वाले दिनों में कहा गया है कि 24 घंटे जल की विवस्ता हो पीने के पेर जल की विवस्ता हो बिजली की सुचार हो विवस्ता हो तमाम जो पैक्टर्स हैं इसको कैसे कोफ़ करेंगे क्या कोई प्लान तयार किया है तमाम पैक्टर्स को लिखते हैं कि शहर का जो विकास है अल्रडी मानी मेर साब और हमारे जो परिशद है हमारे विधायक गन है इनके इस तरह से शहर का विस्तार हो रहा है और हमारा शहर पुरे देश के ही वन और फास्टेस्ट ग्रोइंग सिटीस हैं पॉपुलेशन वाइस वाइस वेहिकलर डेंसिटी वाइस यह तमाम चीजों को द्रिश्टिकत रखते हुए मैं यह आप यह कहना चाहूंगा कि अमृत प चाहे वो द्रिंकिंग वाइडम सप्लाई से संबंधित हो सीवर नेट्वर्ट को पुना जीवित करने से संबंधित हो यह फिर रोड और इंफ्रस्ट्रिक्टर डेवलेप्मेंट को करने के आवशक्ता हो हम लोगों ने यह तमाम चीजों को उसमें डाला हैं परन्तु यह स कोई भी शहर का विकास ओर पीरिड ऑफ टाइम होगा एक साल में एकदम ऐसा कोई डेफेनेट परविरतन एक साल में आपको नॉट नेसेसरीली दिखे लिगा अगर दुनिया बर में अगर शहरों का विकास हुआ है स्मार्ड इस्टिजिस के रुपने उभर के आये हैं बान साल दस साल पंदरा साल वीज जाल का समय लिया है तो हम बात करेंगे फाइब यह आने वाले फाइब यह की प्लान को हम कैसे एक्सेजूट करेंगे उसकी जाधा बार बार बिल्कु फिकार मिशन पाइब यह तर्ग जो कि ना केवल इन दौर बल्कि पूरे मध्यप्रदेश की शान है पहचान है वो किस तरह से नजर आने वाला है क्या जिल्म प्रशासंद अप्लाइब यह कहना चाहूंगा कि अभी जो हमने सिटिजन इंगिजमेंट किया था उसको सिटिजन नहीं कहा है कि हमारा जो शहर क करने की आवशकता है तो इसलिए हमने राजबाड़ा को जो लगबाद पांच छे सो एकर का लैंड जो एलांड पार्सल को उसको लिया है उसमें कई सारे इलिमेंट्स के उपर काम करेंगे वहां का जो आज का जो पेजल और स्कीवर नेटवर्क होती बतर हालत तो इसलिए हम यह कह रहे है कि यह रिट्रो फिटिंग का ताथ यह है कि पुराना जो वाइबर जब कभी इस ब्राजबाड़ा एरिया का अफधारना हुआ थी उस समय जो प्लैनर्स ने जिस तरह से प्लैनिंग किया था इसको इंटक्ट रखेंगे लेकिन मॉडन एलिमेंट्स उसमें डालेंगे जैसे मैंने काई कि आपको तार नहीं दिखेंगे आपको नीचे यह जो पेजल और सीवर लाइन इंटर लिंक्सिंग होने वाला चीज नहीं दिखेंगा आपको अधिकांश एरिया को हम पेवर ब्लॉक से ऐसा बना देंगे जिससे कि आपको आसानी से हिर अधिकी हटा कर रिवर साइड रोड नेटवर्क को भी डेवलप करने की जबर तो यह तमाम चीजों को हम लोगों ने राजबाडा का रेट्रो फिटिंग में डाला हुआ थिया थोड़ा देखिये जब टाम करेंगे वहां के स्थानी लोगों पोड़ा बहुत तकलीफ होग और अभी तक तो मेरा हर जगा जहां कहीं पर भी हमने काम किया है हमेशा सहभागिता को ही उनको साथ लेके प्राइरिटी दिया है जहां सहभागिता होता है लोगों का विश्वास लेकि जब हम चलते हैं तो काम आसान हो जाए तो आगे बढ़ते हैं जिस तरह से स्मार्ट स जिसमें भी कहीं कोई बहतरी का तो द्रश्टीगत रखा गया है और आने वाले समय में क्योंकि अभी सब्सक्राइब इंदार में अगर है तो वो ट्राफिक की है और उसमें कहीं ने कहीं सिविक सेंस भी आ जाता है कि ट्राफिक रूल्स के वाइलेशन के के से बहुत सारे देखने को बुदें एक्सिजेंटल केसे साथ हैं क्या इस एस्पेक्ट को भी द्रश्टीगत रखता गया गया है क्योंकि सेफ्टी और सिक्यॉरिटी भी स्मार्टी का बहुत बड़ा पहलू होगा बहुत ही सही पॉइंट आपने है हमने इंटिलिजेंट सिटी मैनेजमें स्मार्टी में दो तरह की काम करना है एक अरिया बेस्ट काम करना है एक पैन सिटी इनिशेटिव लेना है तो पैन सिटी इनिशेटिव में हमारे द्वारा इंटिलिजेंट सिटी मैनेजमेंट सिस्टम्स को हमने इसमें डाला है जिसमें इंटिलिजेंट ट्राफिक मैनेजम क्या तकलीफ है रही है नागरिकों को अगर किसी सपॉर्ट पर डिफिकल्टी है तो कहा वह डिफिकल्टी तो कंट्रोल में लोग इस चीज़ को देखें उसके लिए हम काम कर रहे हैं तो पैंसीटी इनिशीटीव में इस चीज़ को हमारे दुबरह भी आगया इसे में वाइफाइ पूरे शहर को बनाना कि यह भी स्मार्सिटी के पूजेक्ट में शामिल है और इसको कैसे आप कर पाएंगे वाज सिटी का जो ब्रॉजेक्ट है उसमें पान सिटी में डेफनेटली हमारे इंटलिजेंट इंपूट्स की जो मैंने बात की जो अलरड़ी है आपको पता है कि अभी अलरड़ी हम लोगोंने 150 पॉब्लिक प्लेसिस में प्री वाइफाइ अलरड़ी किया है हम इसको स्केल अप करेंगे विटिन वन एयर हमारा प्रयास यह है कि यह पांसो फ्री वाइफाइ स्पॉर्ट तो यह हम लोग अलरड़ी प्रयास कर रहे हैं तो अब स्मार्ट सिटी के इनिशिटिव स्मार्ट सिटी में हमारा सिटी का सेलेक्शन होने से बहुत बड़ा हम अगे आ रहे हैं वो यह कहरे है कि हमको वहम घल्प करने के लिए तयार है वह कहरे है कि हम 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 करेंगे इंट तो यह स्मार्ट सिटी में एक बार सी आ तो हमको बहुत सारे ऐसे organizations का support मिलेगा और ऐसे intelligence systems जादे से जादे हम इसको डालेंगे तो बहुत सारी बाते हो गई हमने smart city पर बहुत बात की इंदौर की जनता ये भी जाना चाहती है कि किस सरह से जो मूलगुच सुविधाय हैं जो अभी वस्तुगत स्थिती जो वरतमान इंदौर में चुनौपियां हैं जनता के सामने परिशानिया हैं उससे कैसे उनका चुक्ता रहा होगा चाहे हम बात करें बहुत सारी ऐसे वाल् परिशानियों से दूर रखा जा सकता है वो चीजें हमने अमरुत प्रोजेक्ट में लिया हुआ है तो इसलिए थोड़ा स्मार्ट सिटी से खटके हमें इसको सुचने की जबद रहेगा तो इसलिए बहुत सारी आपको बैस्पिशिस और इंडॉर्यंस के लिए के खास मैसेज होगा क्योंकि पॉब्लिक का इंवल्मेंट सबसे जादा है जाधर आपनी बातों में कहा कि प्रायरिटी में आपने पॉब्लिक इंगेजमेंट को रखा है ऐसे में जनिता से कौन से जिला प्रशासन रखता है और अब जबकि हम टॉप 20 में आ गए हैं ऐसे में अब कौन-कौन से चैलेंजे से जिसको आपको पूरा करने के लिए पॉब्लिक इंवल्मेंट जो है बहुत सथ जरूरत जिसकी लगती आपको में देखें इंद और के लोग ऑलरी स्मार्टनेस क कि में हमारा नाम आया तो आप बहुत सारे चीज़ें हम करेंगे इंद इसको कॉन-कॉन की चीज़ें हम करने वाले हैं कैसे हम इसको करेंगे तो आपका आपसे रिक्वेस्ट यही है कि उसी स्मार्टनेस के साथ पार्टिसिपेटिव रहें आप पार्टिसिपेशन देते र तो हम भी अगर कहीं सुधारने की गुंजाईश है तो हम सुधारने तो मैं यही चाहूंगा कि उसी स्मार्ट डेस्क के साथ कोपरिट करते रहें और अपना समय समय को feedback दे and we'll be very happy to implement all your suggestions and feedback. तो यह थे स्मार्ट अंदौर के स्मार्ट कलेक्टर श्रीपी नहरी सर जो की बता रहे थे की बहुत सारे स्मार्ट प्रोजेक्स हैं और उनके तमाम एस्पेक्स पर भी लगातार जिला प्रशासन मॉनिटरिंग कर रहा है आने वाले समय में कैसे यह development का प्लान execute हो पाता है और कैसे हमारा राजवाड़ा मध्यपुदेश की शान और पहचान तो है ही अब भारत में कैसे कनुपम स्थान रख पाएगा यह हम आने वाले दिनों में देखेंगे और देखेंगे कि smart city की वस्तुतर हस्तिती किस तरह से जनता के बीच में भी एक positive environment क्रेट करने की दिशा में एक सकारात्मक प्रोजेक्स साबितों का सरम से बाचीत के लिए बहुत-बहुत शुक्रियादा करेंगे थास्बतिनेवान चलिए नाइस टॉक यहां पर न्यूस टॉक में इजादत दीजिए अगली बार फिर मुलाकात करेंगे तमाम और नए इशूस के साथ फिर एक और जनीमानी हस्ती और शक्सियस गजाद फिलहाल इजादत दीजिए कैमरा पर संट शेलें दरूजर किसा नमस्कार